हेलो एवरीवन, हम मेवाड़ की guhil dynasty के बारे में स्टडी कर रहे हैं और ये वीडियो हर उस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है जिसमें rajasthan history से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लास्ट वीडियो में हम महाराणा Pratap के बारे में कंप्लीट डिस्कशन कर चुके हैं और इस वीडियो में हम Amar Singh, karansingh और jagatsingh के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। Amar Singh का रूलिंग टाइम 1597 से 1620 एडी के बीच में होता है। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि 19 जनवरी 1597 को च-, चावंड में महाराणा Pratap की डेथ हो जाती है और उसके बाद में उनका बेटा Amar Singh राजा बन जाता है। हम रेगुलर ये देख रहे हैं सांगा के टाइम से कि जो मुगल एम्परर हैं वो रेगुलर अटैक कर रहे हैं मेवाड़ के ऊपर ताकि उसको अपने अंडर कर सकें, लेकिन नहीं कर पाए। उसका मेजर रीजन भी ये होता है कि यहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है उसने अपने राजा का हमेशा साथ दिया। इसलिए जब Amar Singh के टाइम में Jahangir राजा बनते हैं तो Jahangir अपनी स्ट्रेटजी को चेंज करने की बात करते हैं कि स्ट्रेटजी चेंज की जाए, डायरेक्ट बैटलफील्ड में वॉर ना करके हम इनडायरेक्टली वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है उनके ऊपर अटैक करें ताकि लोकल पॉपुलेशन वहाँ के किंग के ऊपर एक प्रेशर क्रिएट करे और फिर हमारे बीच में कोई ट्रीटी हो सके। इसी को फॉलो करते हुए Jahangir जो है वो अपने बेटे खुर्रम मीन शाहजहां को यहाँ पर भेजते हैं और इसी तरीके की स्ट्रेटजी को फॉलो किया जाता है। जब लोकल पॉपुलेशन अपने फ्यूडल लॉर्ड्स को इस बात की शिकायत करती है कि मुगल आर्मी हमें परेशान कर रही है, तो फ्यूडल लॉर्ड जो है वहाँ के राजा Amar Singh को इस बात के लिए बताते हैं। हालांकि जो Amar Singh है वो इस तरह की किसी भी ट्रीटी के लिए तैयार नहीं होते हैं क्योंकि उन्होंने अपने, हमेशा अपने पूर्वजों को मुगल्स के साथ में आर्मी रू-, सॉरी, बैटल करते हुए देखा है और अपनी जो इंडिपेंडेंस है उसको प्रोटेक्ट करते हुए उन्होंने देखा है। लेकिन Amar Singh के जो बेटे karansingh है वो इस ट्रीटी के लिए तैयार हो जाते हैं। अब Amar Singh इस बात से बहुत नाराज भी होते हैं और उसके बाद में वो नौ चौकी पाल एक जगह पर चले जाते हैं, जिसके बाद जिस उस नौ चौकी पाल जगह पर ही बाद में राज सिंह जो राजा होगा वो वहीं पर राजसमंद झील का निर्माण करवा लेता है। अब Amar Singh का जो बेटा है karansingh, वो इस ट्रीटी को कंडक्ट करवाता है कि मेवाड़ और मारवा, मेवाड़ और मुगल के बीच में ट्रीटी हो जाए। ये ट्रीटी होती है 5 फरवरी 1615 को। ये डेट आपको ध्यान में रखना है। अब इसमें मुगल्स की तरफ से जो रिप्रेजेंट करता है इस ट्रीटी में वो उनका बेटा Jahangir का बेटा खुर्रम मीन शाहजहां, और Amar Singh की तरफ से जो इसमें रिप्रेजेंट होता है, हालांकि Amar Singh के रूलिंग टाइम में ट्रीटी होती है तो Amar Singh के नाम से ही जानी जाएगी, उन्हीं के रूलिंग टाइम से इनको याद किया जाएगा। तो उनकी तरफ से शुभकर्ण पंवार, मतलब मेवाड़ की तरफ से शुभकर्ण पंवार और हरिदास झाला दोनों इसमें रिप्रेजेंट होते हैं। तो इस तरीके से ये ट्रीटी होती है। कुछ कंडीशंस इस ट्रीटी में रखी जाती हैं, उनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे आर एस मेन से मेंस में डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन आ जाएगा कि Mughal-Mewar जो ट्रीटी है उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिखिए। ओके, सबसे पहले इस ट्रीटी में ये बात होती है कि देखो, जब भी मुगल्स की किसी राजा के साथ में ट्रीटी होती थी तो उस राजा को Mughal Court में प्रेजेंट होना पड़ता था, लेकिन यहाँ पर मेवाड़ की तरफ से जब ट्रीटी होती है तो उसमें बोला जाता है कि हमारा राजा आपके कोर्ट में नहीं आएगा, मतलब Amar Singh जो है वो कभी भी आपके कोर्ट में प्रेजेंट नहीं होएगा, ये बात क्लियर कर लीजिए। हमारा प्रिंस जो karansingh है वो मेवाड़ के कोर्ट, मुगल के कोर्ट में आ जाएगा, ये कंडीशन रखी जाती है। दूसरी कंडीशन ये होती है कि मेवाड़ जो है वो हमेशा वन थाउजेंड कैवलरी सोल्जर्स के साथ में मिलिट्री असिस्टेंस देगा किसको, मुगल्स को। इसके अलावा देखो, हमने जब महाराणा Pratap को डिस्कस किया तब हमने ये देखा था कि महाराणा Pratap ने बाद में कंप्लीट जो मेवाड़ है उसको अपने अंडर कर लिया था। सिर्फ कुछ एरिया थे जिसमें एक तो चित्तौड़ था और दूसरा था मांडलगढ़। ये जो जगह थे उनको जो महाराणा Pratap है वो अपने अंडर नहीं कर पाए थे। और चित्तौड़ फोर्ट हमें पता है कि मेवाड़ के लिए काफ़ी प्रेस्टिजियस पॉइंट है, इसलिए इस ट्रीटी में ये भी बात रखी जाती है कि चित्तौड़ फोर्ट है वो आप हमें वापस लौटा दीजिए। तो मुगल्स उनको बोलते हैं कि हम आपको चित्तौड़ फोर्ट वापस लौटा देंगे, लेकिन आप उसका रिकंस्ट्रक्शन नहीं करवा सकते। ठीक है, इसके अलावा जो मेवाड़ के जो ट्रीटी हुई थी तो मेवाड़ ने अपनी तरफ से कंडीशन रखी कि आपके साथ में जब भी कोई राजा ट्रीटी करता है मुगल्स के साथ में तो आपके साथ में मैरिज रिलेशन मेंटेन करता है, हम आपके साथ में कोई भी मैरिटल रिलेशन एस्टेब्लिश नहीं करेंगे। तो ये कंडीशन जो रखी गई ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान में रखनी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपसे डायरेक्ट एबीसीडी में चार ऑप्शन दे देंगे और पूछ लेंगे कि कौन सा ऑप्शन सही नहीं है इस ट्रीटी को लेकर के। इस तरीके से ऑप्शन दे दिया जाएगा कि किंग ऑफ मेवाड़ जो है वो भी Mughal Court में प्रेजेंट होगा, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि किंग ऑफ मेवाड़ जो है वो प्रेजेंट नहीं होगा, ऐसा इसमें बोला गया था। अब इस ट्रीटी का, ये जो ट्रीटी हुई उसकी क्या क्या असर पड़ा मेवाड़ के ऊपर। देखो, मेवाड़ ने हमेशा से, जब हमने राणा सांगा हमने पढ़ा तब से लेकर के और महाराणा Pratap तक हमने ये देखा कि लगातार वो एक अपोजिशन का उन्होंने रोल प्ले किया है, कभी भी अपनी इंडिपेंडेंस को उन्होंने नहीं छोड़ा। इससे ये बात पता चलती है कि जो मेवाड़ में जो स्पिरिट ऑफ फ्रीडम थी, जो सेंटीमेंट थी एक फ्रीडम की, वो डिक्लाइन हो जाती है। लेकिन इसका एक पॉजिटिव इफेक्ट भी होता है कि देखो, रेगुलर जो बैटल हो रहा था उसमें काफ़ी इकोनॉमिक जो रिसोर्सेज हैं वो खर्च हो रहे थे, इसकी वजह से मेवाड़ का जो आर्ट एंड कल्चर में डेवलपमेंट होना चाहिए था वो नहीं हो पा रहा था। अब यहाँ पर ट्रीटी एस्टेब्लिश हो गई, मतलब पीस हो गई, और पीस हो गई तो इसका मतलब ये होगा कि जो आर्टफुल और आर्टिस्टिक जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें मेवाड़ जो है वो अपने आप का प्रमोशन कर पाएगा। तो ये इंपॉर्टेंस है ट्रीटी के, इसको लेकर के भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कि mewar mughal जो ट्रीटी हुई उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। अब amarsingh के बारे में हमने ये सारे पॉइंट्स देखे, ये सारी चीजें हम देखते हैं। अब देखो, ये ट्रीटी हुई सोलह सौ पंद्रह में, ये टाइम है जब हमारे यहाँ पर ब्रिटिशर्स जो थे वो आने लग गए थे। सोलह सौ में ब्रिटिशर्स यहाँ पर आने लग गए थे, तो ब्रिटिशर्स की तरफ से सर थॉमस रो यहाँ पर आया हुआ था। उन्होंने Jahangir के दरबार में एक बात देखी कि जो मेवाड़ का प्रिंस है किसका, जिसका नाम है karansingh, उसको एक स्पेशल जो इज्जत है वो दी जाती है। उसका कारण ये है कि देखो, मेवाड़ के साथ में इतने लंबे टाइम तक क्लैश चला, लेकिन मेवाड़ को वो डायरेक्टली पावर से कभी अचीव नहीं कर पाए मुगल्स, लेकिन विजडम के थ्रू उन्होंने अपने सबॉर्डिनेट कर लिया था मेवाड़ को। ये बात सर थॉमस रो ने कही है, तो ये आपको ध्यान में रखना है कि Jahangir ने मेवाड़ को विजडम के थ्रू अपने अंडर किया था, पावर के थ्रू नहीं। पूछ लेंगे कि ये किसका स्टेटमेंट है, तो सर थॉमस रो का ये स्टेटमेंट है। अब जैसे ही karansingh यहाँ पर Jahangir के कोर्ट में आते हैं मेवाड़ के प्रिंस, तो उनकी जो एक पोस्ट दी जाती थी, एक पावर दी जाती थी, तो उनको फाइव थाउजेंड की मनसबदार अपॉइंट उनको कर दिया जाता है, मतलब ये उनको पोस्ट दे दी जाती है। तो ये बातें दिखाती है पाँच हज़ार मनसबदार जो देना, मतलब ये जो उपाधि देना, ये माना जाता था कि जिस राजा का लेवल बहुत हाई है उसको, और यहाँ पर जो प्रिंस है उसको जैसे ही कोर्ट में प्रेजेंट होता है वैसे ही उनको इतनी हाई पोस्ट दे दी जाती है। मतलब मेवाड़ का एक तरीके से जो दर्जा है वो मुगल्स भी ये मानते थे कि काफ़ी हाई लेवल का जो उनकी पावर है। तो ये हमने डिस्कस किया अमर सिंह के बारे में। अब 1620 में अमर सिंह की डेथ हो जाती है। अमर सिंह की डेथ होने के बाद में आहड़ में, आहड़ जो udaipur में है वहीं पर उनकी सिनेटफ है। अब तक देखो हमने अलग-अलग जगह देखी, जैसे हमने सांगा की सिनेटफ देखी मांडलगढ़ में, उसके बाद में हमने और भी राजा जैसे जो सांगा का भाई था पृथ्वीराज, उसकी हमने सिनेटफ देखी कुंभलगढ़ में, और ये जो इनकी बांडोली में, बांडोली में हमने देखी किसकी, बांडोली में हमने देखी महाराणा Pratap की। लेकिन अब आपको किसी भी सिनेटफ को याद करने की जरूरत नहीं है। अमर सिंह के बाद में जितने भी राजा होंगे, मेवाड़ के जो राजा होंगे, उन सब की जो कैनोपी है, सबकी जो सिनेटप है वो आपको आहड़ में मिलेगी। तो क्वेश्चन इस तरीके से आ जाएगा कि आहड़ में सबसे पहली सिनेटप किसकी बनाई गई थी, तो अमर सिंह की बनाई गई थी। ओके, ये आपको ध्यान में रखना है। अमर सिंह के बाद में राजा बनता है उनका बेटा karansingh, जिनका रूलिंग टाइम होता है 1620 से 1628 के बीच में। karansingh यहाँ पर कुछ कंस्ट्रक्शन करवाते हैं, जैसे उन्होंने करण विलास बनवाते हैं और दिलखुश जो पैलेसेज हैं वो बनवाते हैं udaipur में। इसके अलावा वो पिछोला लेक, पिछोला लेक आपको पता है, हम पहले लास्ट वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं कि जब राणा लाखा यहाँ पर राजा होता है उस टाइम एक बंजारे ने, नोमेडिक ट्रेडर ने यहाँ पर क्या बनवाई थी, पिछोला लेक बनवाई थी, पिछोला झील बनवाई थी। और इसी पिछोला लेक के तट पर नटनी का चबूतरा है, ये भी हमने डिस्कस किया था ना, जिसको बोला था कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो उस पिछोला लेक में जग मंदिर पैलेस बनवाना स्टार्ट करते हैं karansingh, लेकिन वो उसको कंप्लीट नहीं करवा पाते हैं। जब Jahangir का उनके बेटे खुर्रम मीन शाहजहाँ के साथ में क्लैश होता है तो उस रिवोल्ट के टाइम जो खुर्रम है वो इन मंदिर, इन पैलेसेज में आकर के रुकता है। ये आपको ध्यान में रखना है कि अपने पिता से विरोधाभास के टाइम में जब क्लैश होता है अपने पिता से तो उस टाइम इन जग मंदिर पैलेस महलों में आकर के रुकता है कौन, खुर्रम मीन शाहजहाँ। तो ये karansingh के कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क्स थे। हालांकि ये जो जग मंदिर पैलेस है कंप्लीट नहीं हो पाए थे। उसके बाद में karansingh का बेटा jagatsingh 1628 से 1652 तक उनका रूलिंग टाइम होता है और वो इन जग मंदिर पैलेस को कंप्लीट करवाते हैं। इसीलिए इन जग मंदिर पैलेस को उनके नाम से जाना गया, jagatsingh उनका नाम होता है और जग मंदिर उनके नाम से उनको जाना गया, क्योंकि कंप्लीट उन्होंने jagatsingh ने इनको करवाया था।
इसके अलावा जगत सिंह भी कुछ कंस्ट्रक्शन करवाते हैं। कंस्ट्रक्शन में एक तो जगदीश टेम्पल बनवाते हैं। जो जगत सिंह है वो पुरी की ट्रेवल पर जाते हैं और वहाँ पर पुरी की ट्रेवल पर जाने के बाद में उस मंदिर के अकॉर्डिंग यहाँ पर मंदिर बनवाने का काम करते हैं। ऐसे भी बोलते हैं कि ये जो जगदीश मंदिर है उसको ड्रीम टेम्पल भी बोलते हैं, क्योंकि जगत सिंह को जब वो पुरी की यात्रा पर जाते हैं उसके बाद में जब वापस मेवाड़ आते हैं तो उनके माइंड में रात को उनको जगदीश जी जो गॉड हैं वो दिखते हैं और वो उनको आदेश देते हैं कि आप अपने यहाँ पर भी मंदिर बनवाइए और उसके बाद में इन मंदिरों का निर्माण, इस मंदिर का निर्माण करवाया जाता है, इसलिए इसको ड्रीम टेम्पल भी बोलते हैं। ये जो ड्रीम टेम्पल है या जगदीश टेम्पल है, जिसको जगन्नाथ, जगन्नाथ राय टेम्पल भी बोलते हैं और udaipur में सिचुएटेड है। इनके जो आर्किटेक्ट थे उनके नाम आप याद रखिए, अर्जुन, भाणा और मुकुंद इनके इंपोर्टेंट आर्किटेक्ट थे। इसके अलावा यहाँ पर यूलोजी लिखी जाती है, जगन्नाथ राय यूलोजी। इसको कृष्ण भट्ट ने लिखा था। यूलोजी हमें पता है कि जब किसी राजा स्पेशल की किसी बात की जाए और उनकी एक तरीके से एडमिनिस्ट्रेट, एड, एडमायर की जाए, उनकी प्रशंसा की जाए, तो उसको बोलते हैं यूलोजी। इस यूलोजी में एक इंपॉर्टेंट बात लिखेगी कि बैटल ऑफ हल्दी घाटी के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन यहाँ से मिलती है। तो क्वेश्चन अगर ये आ जाए कि कौन सी यूलोजी आपको ये बताती है बैटल ऑफ हल्दी घाटी के बारे में, तो उसका नाम है जगन्नाथ राय यूलोजी। ओके, इसके अलावा ये जो जगत सिंह राजा हुए वो अपनी चैरिटी के लिए काफी फेमस थे। जब मेवाड़ में राजा जगत सिंह थे उसी टाइम झुंझुनू में जो udaipur वाटी जगह पड़ती है वहां पर एक ग्रेट डोनर थे, ग्रेट चैरिटी पर्सन थे जिनका नाम था टोडरमल। तो इसके लिए बोला जाता है कि दोनों ही udaipur में, एक udaipur मतलब मेवाड़ में राजा जगत सिंह और यहाँ पर udaipur वाटी में टोडरमल, ये दोनों ही बहुत ही फेमस थे। सेम टाइम में कंटेम्प्रेरी थे एक दूसरे के और अपने चैरिटी वर्क्स के लिए काफ़ी फेमस थे। एक जो है वो जगत सिंह की फोस्टर मदर थी, मतलब उनकी धाई माँ थी, जिनका नाम था नोजूबाई। आपको ध्यान में रखना है, क्वेश्चन आ जाएगा कि जगत सिंह की जो फोस्टर मदर थी उसका नाम क्या था, नोजूबाई था। जैसे कि हमने उदय सिंह की जो फोस्टर मदर है उनका नाम देखा था पन्ना धाय, तो नोजूबाई भी अपने लिए एक मंदिर बनवाने के लिए बोलती है और उनके नाम से ही, उनके नाम से ही एक मंदिर का निर्माण करवाया जाता है जिसको जगत, जिसको नोजू धाय का या नोजूबाई का मंदिर भी बोलते हैं और udaipur में इस मंदिर का निर्माण होता है। ठीक है, तो ये जगत सिंह के बारे में, जगत सिंह के रूलिंग टाइम में जो इंपॉर्टेंट कंस्ट्रक्शंस हैं जिनको लेकर के क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो वो सब कुछ हमने डिस्कस किया। ये नोजूबाई का जो टेम्पल है ये आप ध्यान में रखना, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि उनकी फोस्टर मदर थी और डायरेक्ट जो राजा है उनकी फोस्टर मदर से कनेक्ट करके भी क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है। अगर आप यहाँ तक आए हो और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.